इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ voltas के डेढ़ टन 3 Star AC का Installation वगैरह कैसा रहा, Installation चार्ज क्या लिया, सब कुछ बात करेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। गर्मी जो है बहुत ज़्यादा पड़ रहा है और धीरे धीरे गर्मी और भी बढ़ने वाला है। मेरे भाई के रूम में AC नहीं था तो मैंने अपने भाई के रूम के लिए voltas का डेढ़ टन का 3 Star AC जो है बाय किया हुआ है। और ये voltas का 3 Star AC डेढ़ टन का अगर आप फ्लिपकार्ट पे लेने जाते हैं तो करीब जो है 34,500 या फिर आपका 37,500 के आसपास पड़ता है। 2023 वाला मॉडल, 2022 वाला मॉडल लेते हैं तो 34,700 के आसपास ये मिल जाता है। बट मैं जो है लेटेस्ट वाला मॉडल लिया 2023 वाला, तो मैंने जो है फ्लिपकार्ट से और लोकल शॉप से इसे कंपेयर किया तो मुझे लोकल शॉप में सस्ता मिला 35,500 का, तो मैंने लोकल शॉप से इसे बाय कर लिया। बाकी आप फ्लिपकार्ट से भी इसे बाय कर सकते हैं। voltas ac लेने का मेरा सिर्फ और सिर्फ एक ही रीज़न था, क्योंकि मेरे ऑफिस में दो साल से voltas का एक टन का AC जो है चला रहा हूँ और काफ़ी बढ़िया कूलिंग कर रहा है। मेरा जो ऑफिस है वो एकदम टॉप फ्लोर में है और सारा दिन मेरे जो है ऑफिस के आसपास सनलाइट जो है रहता है, जिस वजह से ये रूम काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है। एक बार जो है 42 degree Celsius तक ये रूम जो है हीट मैंने देखा था, मतलब मापा था। तो यार बहुत गर्मी होता है, बट ये एक टन का AC काफ़ी बढ़िया कूल करता है। और मेरा जो स्क्वायर फीट है ये जो है 80 स्क्वायर फीट के आसपास ये जो है मेरा ऑफिस है, मतलब स्टूडियो है। बाकी मेरे भाई का जो रूम है वो 110 स्क्वायर फीट के आसपास है। इस वजह से मैंने जो है डेढ़ टन का लेने का सोचा, क्योंकि डेढ़ टन का जो AC है वो 150 स्क्वायर फीट तक जो है सफिशिएंट होता है। तो इस वजह से मैंने जो है भाई के रूम में डेढ़ टन का AC लिया। और पावर कंज्यूम की बात करें तो 975.25 यूनिट पर ईयर यहाँ पर जो है पावर कंज्यूम करता है। तो ये जो है मुझे ठीक लगा। बाकी यार बात करते हैं Installation वगैरह की, तो लोकल शॉप से मेरे घर पे जो है डिलीवरी हो जाता है। उसके नेक्स्ट दिन ही जो है मुझे कॉल आ जाता है Installation का, तो बंदे आ जाते हैं इंस्टॉल करने के लिए। और यहाँ पर बॉक्स को जो है वही अनबॉक्स करते हैं, मुझे अनबॉक्स नहीं करना था। जनरली मैं अनबॉक्स करता तो Warranty वगैरह लैप्स हो जाता। तो पहले जो है वो इंडोर यूनिट को खोलते हैं। इंडोर यूनिट खोलने के बाद यहाँ पर जो इंडोर यूनिट वो बाहर आ जाता है। और इंडोर यूनिट का जो साइज़ है डेढ़ टन का, voltas ने उसे जो है थोड़ा छोटा कर दिया है। मतलब यहाँ पर एक टन के साइज़ के हिसाब से आपको डेढ़ टन का साइज़ मिलता है इंडोर यूनिट का। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा, मतलब ज़्यादा जगह ये जो है नहीं लेता है। और साथ साथ इसके अंदर हमें देखने को मिल जाता है रिमोट, बैटरी और user manual guide, installation guide, ये जो है देखने को मिलता है। Then यहाँ पर जो है आउटडोर यूनिट की बारी, आउटडोर यूनिट अनबॉक्स करते ही यहाँ पर जो है हमें दो पाइप्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी आउटडोर यूनिट रहता है और ये दो पाइप कॉपर के रहते हैं जो कि आउटडोर और इंडोर को कनेक्ट करता है कूलिंग के लिए, गैस वगैरह यहाँ से ज़्यादा आता है। और इसमें जो गैस दिया जाता है वह है आर थर्टी टू, जो कि इको फ्रेंडली होता है। तो बस यही जो है कुछ था। इसके अलावा जो है बॉक्स के अंदर कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। और बाकी जितने भी अलग से आइटम आप लेते हैं जो इंस्टॉल करने आता है उनसे लेते हैं, तो वो उसका जो है अलग से बिल बनाते हैं।
क्या बिल बनाते हैं, कैसे बिल बनाते हैं, इसी वीडियो में बात करेंगे। पहले बात करते हैं इंस्टॉल कैसे होता है। तो यहाँ पर जो है सीधा वो लोग क्या करते हैं, ड्रिल वगैरह कर देते हैं। ड्रिलिंग वगैरह करके यहाँ पर प्लेट को बैठा देते हैं। प्लेट को जो है ये लोग बबल लेबल से लेबल कर देते हैं, जिससे जो है हमारा इंडोर यूनिट टेढ़ा ना लगे, सीधा बैठे। क्योंकि यहाँ पर टेढ़ा हल्का सा भी होगा तो वाटर लेवलिंग में गड़बड़ होने की वजह से जो है वाटर लीकेज का प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर AC से जो है वाटर जो है निकलता है पाइप के थ्रू, तो वो प्रॉब्लम हो सकता है। इस वजह से उन्होंने वाटर लेवलिंग काफ़ी अच्छे तरीके से किया और वाटर लेवलिंग के हिसाब से ही जो है आपका इंडोर यूनिट बैठता है। आपके दीवार टेढ़ा है या फिर यहाँ पर जो है दीवार के हिसाब से बैठाते नहीं है, ये लोग वाटर लेवलिंग के हिसाब से बैठाते हैं, जो कि सही भी है। उसके बाद यहाँ पर जो है इंडोर यूनिट का काम करके ये लोग जो है आउटडोर यूनिट पे लग जाते हैं। आउटडोर यूनिट में यहाँ पर क्या क्या करते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले पाइप को जो है वेदर टेप से टेपिंग किया जाता है। वेदर टेप से टेप इसलिए किया जाता है जिससे यहाँ पर जो है वेदर जो टेप है वो जो है सुरक्षित रखेगा, ये पाइप को आइसोलेट करके रखेगा और यहाँ पर जो है ख़राब जल्दी नहीं करेगा। तो वेदर टेप से इसको जो है टेपिंग किया जाता है। बाकी आपको जो है बाहर यूनिट को कहाँ लगाना है ये आपको दिखाना पड़ता है। अगर आपको बाहर जो है कहीं पर भी हैंग करके लगाना है तो आपको अलग से एल्बो बाय करना पड़ता है, जो कि AC के बाहर यूनिट को जो है पकड़ के रखता है। तो ये एल्बो जो है चार्ज अलग अलग तरीके से अलग अलग जो है लेते हैं अलग अलग कंपनी। जैसे कि मेरे जो है जो है साढ़े सात सौ रुपया पड़ा, और यहाँ पर अगर मैं खुद से बाय करता, लोकल शॉप में मैंने इसका प्राइस पता किया था, खुद से अगर बाय करता तो पाँच सौ रुपया के आसपास जो है बाय करने को लगता। और बाकी ये लोग क्या करते ना, साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये जो है ऐड करते Installation का, मतलब ये जो एल्बो है इसका अलग से ये लोग Installation ऐड करते हैं। तो मैंने बोला जे अगर मैं 500 और 300 रुपये Installation के दूंगा तो वही सेम हो जाएगा। तो इस वजह से इन्होंने जो है खुद से दिया और यहाँ पर मुझे एक रुपया भी एक्स्ट्रा पे नहीं करना पड़ा। मतलब एक तरह से बोला जाए तो Installation और एल्बो का प्राइस इन्होंने कंबाइन कर दिया था साढ़े सात सौ रुपया। तो एल्बो वगैरह को जो है इन्होंने फिट कर दिया बाहर की तरफ। उसके बाद यहाँ पर जो है बैठा देते हैं आउटडोर यूनिट। आउटडोर यूनिट बैठाने के बाद ये लोग पाइप वगैरह को ठीक से जो है फिक्सिंग वगैरह कर देते हैं। देन यहाँ पर जो है सर्फ साबुन को लेकर जो है मग में घोलकर उसको जो है बबल के लिए चेक करते हैं, मतलब लीकेज वगैरह हो रहा है कि नहीं, वहां पर लगाते हैं लीकेज जो है हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर इंडोर यूनिट आउटडोर यूनिट दोनों पे ही लीकेज को चेक किया जाता है, जिससे यहाँ पर जो है निश्चिंत हो जाया जाता है जी लीकेज वगैरह हो रहा है कि नहीं, क्योंकि लीकेज होगा तो कुछ ही दिन में जो है आपका AC कूलिंग करना बंद कर देगा, तो इस वजह से चेक किया जाता है। बाकी यहाँ पर सब कुछ Installation वगैरह काफ़ी अच्छे तरीके से हो गया। इंस्टॉल करने के बाद AC को फर्स्ट टाइम ऑन करने पर आपको AC के ऊपर एक कोड देखने को मिलता है, जिसको जो है आपको कंपनी में भेजना पड़ता है। मतलब इंस्टॉल करने वाले जो बंदे आते हैं वो व्हाट्सएप करके कंपनी को वो फोटो भेजते हैं। उसके बाद वहां से एक कोड भेजा जाता है। कोड को जो है AC पे एंटर करने के बाद AC जो है ऑन होता है। और यहाँ पर कोड जब तक नहीं दीजिएगा AC जो है आपका काम नहीं करेगा। और ये Voltas जो है अभी कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर सेफ्टी के मामले में Voltas जो है बिलीव कर रहा है और ये पिछले दो साल से जो है चालू हुआ है।
जब मैंने एक टन का लिया था तब ये फैसिलिटी नहीं था पासकोड वगैरह का, बट अभी जो है voltas के जितने भी AC आ रहे हैं उसमें पासकोड सिस्टम लग रहा है। मतलब थर्ड पार्टी वेंडर वगैरह जो है इंस्टॉल कर नहीं सकते। मतलब जनरली काफ़ी बार लोकल शॉप से अगर लेते हैं ना तो वो लोग क्या करते हैं, कंपनी को ना इन्फॉर्म करके खुद के बंदे भेज देते हैं इंस्टॉल करने के लिए। तो ये चीज़ जो है voltas सेफ्टी के लिए अभी कर रहा है, जो मुझे लगा अच्छा स्टेप है। जनरली जो है जेन्युइन बंदे आकर इंस्टॉल करेंगे और पासवर्ड देकर ही जो है आपके AC को ऑन करेंगे। अब यहाँ पर जो है रिमोट की बात करें तो रिमोट देख पा रहे कितना बड़ा सा दिया गया है और एकदम मोबाइल जैसा लग रहा है। और ये वाईफाई रिमोट है और अभी सारे यूनिट में जो है यही रिमोट प्रोवाइड करवाया दिया जा रहा है। बाकी कुछ फीचर काम नहीं करते वाईफाई वगैरह को छोड़कर। बाकी इको फीचर यहाँ पर दिया गया है, टर्बो मोड देखने को मिल जाता है। डायरेक्टली आप अगर बाहर से आ रहे हैं और इंस्टेंट रूम को जो है आपको जो है ठंडा करना है तो टर्बो मोड को आप क्लिक कर सकते हैं, टाइमर वगैरह लगा सकते हैं, टेम्परेचर को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो नॉर्मल फैसिलिटी जो भी रिमोट वगैरह में रहता है वो सब यहाँ पर देखने को मिलता है। भैया ने काफ़ी अच्छे तरीके से रिमोट का जो भी जो है फैसिलिटी वगैरह है वो समझा दिया था। अब यहाँ पर बात करते हैं मुझे क्या क्या खर्चा पड़ा। तो ये मेरे पास जो है बिल है और यहाँ पर जो है उन्होंने बिल दिया था। अगर मैं बताऊं तो Installation चार्ज इन्होंने लिया था, आप यहाँ पर जो है साइड में देख पाएंगे one thousand one hundred eighty rupees standard installation charge लिया था। उसके बाद यहाँ पर जो ब्रैकेट फिटिंग चार्ज और ब्रैकेट का चार्ज था वो दोनों मिलाकर जो है साढ़े सात सौ रुपये का पड़ा था। जैसे कि मैंने वीडियो के दौरान ही बताया था, जब ब्रैकेट आप बाहर से खरीद कर लाइएगा ना तो यहाँ पर जो आपको साढ़े चार सौ पाँच सौ रुपये में मिल जाएगा, बट फिटिंग चार्ज ये लोग तीन सौ रुपये ऐड करते ही है। तो मेरे यहाँ पर क्या हुआ था, ये इन्हीं लोगों ने ब्रैकेट दिया था तो इन्होंने लोगों ने ब्रैकेट फिटिंग चार्ज भी लिया था, तो साढ़े सात सौ रुपया हुआ। नेक्स्ट यहाँ पर रैपिंग टेप यहाँ पर चार सौ रुपया लिखा गया है, बट मैंने रैपिंग टेप का चार सौ रुपया नहीं दिया था, मैंने सिर्फ दो सौ रुपया इनको रैपिंग टेप का दिया था। इन्होंने बिल में लिख दिया है बट मैंने रैपिंग टेप का दो सौ रुपया दिया था। लोकल शॉप में जो रैपिंग टेप है वो जो है आपको पचास से साठ रुपए के प्राइस में मिल जाता है। जो वेदर प्रूफिंग टेप इन्होंने किया था ना, वही टेप ये जो पचास से साठ रुपए में मिल जाता है। बट ये लोग जो है कंपनी के थ्रू आते हैं तो डेढ़ सौ रुपये दो सौ रुपये चार्ज करते हैं, क्योंकि इससे पहले भी मैंने जो है काफ़ी सारे AC वगैरह अपने रूम में इंस्टॉल किया है, क्योंकि ऑफिस में है, मेरे रूम में, मेरे पापा के रूम में, तो इस वजह से मुझे पता था इसका प्राइस वगैरह क्या है। और इनफैक्ट मैंने जो है कंपनी में डायरेक्ट बात भी कर लिया था, तो उन्होंने बोला डेढ़ सौ रुपये चार्ज लगता है, जीएसटी पचास रुपये देकर। तो मैंने बोला चलो ठीक है दो सौ रुपया तो ठीक है, चलो बनता है। इतने धूप में उन्होंने काम किया था, डेढ़ सौ रुपया, और यहाँ पर अगर जो है तीन सौ रुपया एक्स्ट्रा ही ले लेते हैं, पाँच छः सौ रुपये एक्स्ट्रा लेते हैं, तो कोई मेरा कुछ खास जाता आता नहीं है। हालांकि मैं अगर ये वेदर प्रूफ टेप ला देता तो भी ये लोग जो है पचास रुपया ले लेते उसको जो है टेपिंग करने का। तो यहाँ पर जो है अगर मैं अच्छा कंपनी का लेता तो सौ रुपया पड़ ही जाता और पचास रुपये जो है ये लोग ले लेते या फिर सौ रुपया लेते, तो मैं दो सौ रुपया जो है दे दिया इन लोगों को। तो ये चार सौ रुपया लिखा हुआ है बट यहाँ पर एक्चुअली दो सौ रुपया होगा। बाकी यहाँ पर जो पाइप है वो जो है आपको थर्टी फाइव रुपीज़ फीट ये लोग देते हैं। आप अगर बाहर से बाय करके ला देते हैं तो ये लोग इंस्टॉल कर देते हैं, उसका ये लोग चार्ज नहीं लेते हैं। जी हाँ, पाइप अगर आप बाहर से ला देते हैं तो इसका जो है Installation चार्ज वो लोग नहीं लेते, क्योंकि पाइप सिंपली जो है अटैच करना रहता है, उसका कोई खास ज़्यादा जो है मेहनत का काम नहीं रहता है, तो Installation उसका नहीं लेते। अगर लेते भी होंगे तो पचास रुपया पकड़ेंगे, इससे ज़्यादा नहीं पकड़ेंगे। मैं बोलूँगा आप खुद से पाइप दीजिए। यहाँ पर जो है मेरा पाइप का प्राइस नहीं है क्योंकि मैं खुद से पाइप बाय किया था। कुछ जो है आपका पंद्रह रुपया करके फीट मुझे पड़ा था और मेरा जो पंद्रह फीट का पाइप लगा था, तो पाइप आप खुद से दीजिए। नेक्स्ट यहाँ पर जो है टॉप, टॉप यानी कि जो AC का जो प्लग रहता है ना, थ्री पिन प्लग, वो जो है आपको खुद से बाय करना पड़ेगा। इन लोगों के पास था, ये लोग जो है उसका डेढ़ सौ रुपये चार्ज कर रहे थे, बट मेरे पास जो है पहले से ही था, तो मैंने जो है इनको बोला था जे आप जो है मेरे ही टॉप लगा दीजिए। तो यहाँ पर जो है सिंपली मुझे नब्बे रुपये का टॉप पड़ा था, हैवेल्स का अच्छा जो है हैवी वाला। तो आप बाहर से टॉप भी बाय कर सकते हैं। बाहर से अगर नया AC ले रहे हैं तो बाहर से आप क्या-क्या बाय कर सकते हैं। अगर आपके आसपास जो है कोई AC का शॉप है, वर्क शॉप है, ठीक करता है, वहाँ पर आपको टेप मिल जाता है तो आप टेप भी बाय कर सकते हैं। आपको वो एल्बो मिल जाता है, मतलब वो जो है ब्रैकेट जिसको बोलते हैं ये लोग, ब्रैकेट मिल जाता है तो आप ब्रैकेट बाहर से ले सकते हैं। और यहाँ पर पाइप आप जो है वाटर पाइप ले सकते हैं और टॉप, ये चार चीज़ आप बाहर से ले सकते हैं। बाद में ये जब इंस्टॉल करने आते हैं ना तो 200-300 रुपये आप एक्स्ट्रा देकर इनसे इंस्टॉल करवा सकते हैं। अगर ये लोग लाते हैं ना तो काफ़ी ज़्यादा प्राइस ये लोग पकड़ते हैं, जो कि आपका जो है तीन हज़ार तक का बिल जो है कर देता है। बट मेरे यहाँ पर जो है दो हज़ार तीन सौ तीस रुपये का बिल हुआ, जिसमें से दो सौ रुपये माइनस होगा। यहाँ पर जो है मेरा दो हज़ार एक सौ तीस रुपया मुझे पेमेंट करना पड़ा, जो कि मैं बोलूँगा ठीक है, चलो यार इतने धूप में उन्होंने काम किया था और यहाँ पर ज़्यादा मुझे एक्स्ट्रा जो है चार्जेस वगैरह नहीं लगा। अगर मैं खुद से खरीद कर लाता तो शायद ये और भी कम हो सकता था ये बिल, और अगर यहाँ पर दो सौ तीन सौ रुपये इन लोगों को खुश होकर दे देता तो ये बिल और भी कम हो जाता। बट यहाँ पर जो है वेंडर भी जो है कुछ पैसा इन लोग से लेते हैं, ये लोग जो एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं चार सौ रुपये टिपिंग का, तीन सौ रुपये टिपिंग का, तो वेंडर जो इन लोगों को भेजते हैं वो लोग भी जो उसमें से अपना कट लेते हैं। तो इन लोग जो है दिन में अगर सात सौ आठ सौ रुपया जो है पर AC का जो है ये लोग मतलब एक्स्ट्रा ले रहे हैं, तो मान लीजिए दिन में अगर तीन AC इंस्टॉल करते हैं तो इन लोग का आराम से तीन हज़ार तक हो जाता है। तो यार यही चीज़ था बिलिंग वगैरह का। तो मेरा जो है दो हज़ार एक सौ तीस रुपये में हो गया था। बाकी अगर मैं अपना पाइप का जो है पैसा वगैरह ऐड करूं तो मेरा जो है ढाई हज़ार में टोटल ऑल कंप्लीट हो गया था। तो यही कुछ चार्जेस वगैरह लगता है Installation का। बाकी आपके एरिया में कितना चार्ज लगता है, आपने बैठाया हुआ है, कितना चार्ज आपके एरिया में लिया है, वो नीचे कमेंट में कमेंट बताएगा। और AC को इस्तेमाल करते हुए मुझे लगभग 10 दिन का टाइम हो गया, 10 से 15 दिन का, और काफ़ी बढ़िया कूलिंग कर रहा है। Voltas पे मैं जो आंख बंद करके भरोसा करता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मेरे जो है एक टन का AC है, काफ़ी बढ़िया कूलिंग कर रहा है।
दो साल से ऊपर का इसको जो हो गया है लगाए हुए, और मुझे ये जो है काफ़ी बढ़िया जो है कूल वगैरह करके देता है, क्योंकि मेरा ऑफिस जो है बहुत गर्म रहता है लिटरली। तो यार काफ़ी अच्छा रहा मेरा एक्सपीरियंस voltas के Installation को लेकर। इन लोगों ने ज़्यादा जो है उतना मचमच नहीं किया, जो भी मैंने बोला ईजिली इन्होंने कर दिया। मेरा जो है बात सुन रहे थे, कुछ भी बोलने पर ये लोग गुस्सा नहीं हो रहे थे, ये चीज़ मुझे अच्छा लगा। तो इनका बिहेवियर वगैरह मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बाकी ये था मेरा एक छोटा सा Installation और voltas ac को लेकर जो है इंफॉर्मेशन। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता हूँ। बाकी मिलता है आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technicals के साथ।